Hello friends, welcome to WiFi Study, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel WiFi Study पर, पार्ट ऑफ Unacademy. आप हमें देख रहे हैं 7 minute tricks पर। जैसा कि आप सब लोग जानते हो, सीएचएसएल का एग्जाम, सीजीएल का एग्जाम इस टाइम ट्रेंडिंग में बने हुए हैं। जिन स्टूडेंट्स को सरकारी नौकरी पानी है ट्वेल्थ के बाद या ग्रेजुएशन के बाद, उनके पास दोनों ही तरह के मौके हैं। सीजीएल का फॉर्म पहले ही फिल हो चुका है, बचा सीएचएसएल का तो अभी उसके फॉर्म भरने की प्रक्रिया जारी है, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। आप सब लोग जानते हो कि जब भी आप एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे होते हैं तो ग्रामर में तीन से चार टॉपिक ऐसे होते हैं जो आपको परेशान करते हैं। उन्हीं टॉपिक्स में से एक टॉपिक है रीअरेंजमेंट। सेंटेंस रीअरेंजमेंट एक तरह से पहेली है जो बचपन में हम लोग खेला करते थे, लेकिन आज हम उसको इंग्लिश में देखकर डर जाते हैं और जो डर गया वो इससे परेशान हो जाएगा। अब आपसे हम बताते हैं कि सेंटेंस रीअरेंजमेंट को आप अच्छे से कैसे सॉल्व कर सकते हो। सेंटेंस रीअरेंजमेंट में क्या होता है, इनका पैटर्न क्या होगा। पहले आपको पहला सेंटेंस दिया जाएगा, फिर आपके पास ऑप्शन होंगे पी, क्यू, आर और एस, और उसके बाद आपको छठवां सेंटेंस भी दे दिया जाएगा। अब ये जो PQRS है ना, इनको आपको सीक्वेंस में लगाना है, मीनिंगफुल बनाना है, ग्रामेटिकली करेक्ट करना है, कंस्ट्रक्टेड करना है, और ये आपके कैसे हो जाएंगे, कंप्लीट हो जाएंगे। एक पैटर्न तो ये रहा। दूसरा पैटर्न इसका होगा कि वन और सिक्स आपको नहीं दिए जाएंगे, सीधे सीधे आपको जाना है कि PQRS पे जाइए और उनके जवाब दीजिए। कई बार ये वन और सिक्स आपके ऐसे भी लिखे हो सकते हैं, इसको एस वन कर देंगे, फिर इसको कर देंगे PQRS और इसको कर देंगे एस सिक्स। ये तीन पैटर्न के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। आजकल हमने देखा है सीएचएसएल के एग्जाम्स में कि तीन ऑप्शन ही दे दिए जाते हैं, केवल वो पी क्यू आर ही दे देंगे, इन्हीं को सीक्वेंस में लगाना है। ये दुनिया का सबसे आसान काम है। जैसे पानी पीने में कभी किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आती ना, ऐसे ही इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना भी बहुत आसान है। लेकिन इनके लिए आपका मोटिवेटेड होना बहुत जरूरी है, इनके लिए आपके पास करेक्ट नॉलेज होना बहुत जरूरी है, करेक्ट कंस्ट्रक्शन होना बहुत जरूरी है। अब बचपन से हम लोग सीखते आ रहे हैं, किसी भी सेंटेंस की शुरुआत किससे होती है? किसी भी सेंटेंस की शुरुआत होती है सब्जेक्ट से। अब सब्जेक्ट में ऐसा थोड़ी ना कि हर चीज हम सब्जेक्ट रख लें। सब्जेक्ट अगर है तो सब्जेक्ट या तो आपका नाउन बन सकता है या सब्जेक्ट आपका प्रोनाउन बन सकता है।
सब्जेक्ट कौन कौन हो सकता है? या तो सब्जेक्ट नाउन हो सकता है या सब्जेक्ट आपका प्रोनाउन हो सकता है। इसके अलावा और कोई चीज सब्जेक्ट में नहीं आएगी और कोई चीज आपकी सब्जेक्ट में नहीं रह सकती। मान लीजिए आपके पास एक सेंटेंस में नाउन है और एक सेंटेंस में प्रोनाउन है, तो आप ये बताओ प्रोनाउन का पहले यूज करते हो कि नाउन का पहले यूज करते हो? बच्चा बच्चा जानता है कि पहले नाउन आता है फिर प्रोनाउन आता है, तो नाउन वाला सेंटेंस आपका फर्स्ट हो जाएगा और प्रोनाउन वाला सेंटेंस आपका सेकंड हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपके सामने पेश करता हूं, हमने लिखा Rohan is my classmate, Rohan is my classmate, Rohan मेरा क्या है? क्लासमेट है। ये मान लीजिए आपके पास पहला सेंटेंस है, फिर लिखा हुआ है they all work with him, और एक सेंटेंस आपके पास लिखा हुआ है he is my best friend. इन तीनों को नहीं स्ट्रक्चर में करना है, मैं केवल आपके सामने एग्जांपल रख रहा हूं, केवल इनमें से दो को एग्जाम कंस्ट्रक्शन में रखना है। देखो रोहन नाउन है और नाउन वाला सेंटेंस ऑब्वियसली पहला होगा। इसके बाद किसका यूज करेंगे? इसके बाद हम प्रोनाउन का यूज करेंगे। वही रोहन के लिए दे तो आएगा नहीं, रोहन के लिए तो ही आएगा, तो रोहन के बाद वाला सेंटेंस क्या हो जाएगा? रोहन के बाद वाला सेंटेंस आपका ये ही हो जाएगा। तो ऐसे आपको ध्यान रखना है। कई बार क्या होगा कि सारे सेंटेंस प्रोनाउन से स्टार्ट होंगे, सारे सेंटेंस प्रोनाउन से स्टार्ट होंगे, तब क्या करोगे? तो जो इंट्रोडक्शन वाला सेंटेंस होता है वो कहीं ना कहीं से आप ढूंढ निकालोगे उसको, कहीं ना कहीं से आप उसको समझ लोगे। इंट्रोडक्शन वाले सेंटेंस में किसी चीज की इंफॉर्मेशन दी जाती है, किसी चीज की शुरुआत की जाती है, और जहां किसी चीज की शुरुआत मिल जाए वही आपका सेंटेंस पहला हो जाएगा, वही पहला हो जाएगा। नाउन भी तीन तरह के होंगे, एक में इंडेफिनिट आर्टिकल आ जाएगा, एक में डेफिनिट आर्टिकल आ जाएगा। आप एक बात बताओ कि अगर सेंटेंस में आपके पास आर्टिकल आ जाता है इंडेफिनिट या डेफिनिट, तो पहले किसको यूज करते हैं? पहले इंडेफिनिट आर्टिकल आता है, फिर डेफिनिट आर्टिकल आता है। एक और गलती जो आप लोग कर बैठते हो, वो गलती जानते हो क्या करते हो? वो गलती ये होती है कि आप लोग अगर चार सेंटेंस दिए गए हैं तो चारों को एक साथ सीक्वेंस में लगाने की कोशिश करते हो। बचो इस गलती से, चार की गलती नहीं करनी पड़ती है, चार के सीक्वेंस नहीं मिलाने पड़ते हैं। सीक्वेंस मिलाने के लिए आपको दो के पास जाना पड़ता है। चाहे वो दो बीच में मिल जाएं, चाहे वो दो अंत में मिल जाएं, चाहे वो दो आपके स्टार्टिंग में मिल जाएं, केवल दो पर फोकस करना होता है। और दो पर फोकस करोगे तो आसानी से सीक्वेंस में ला सकते हो, आसानी से सीक्वेंस सॉल्व कर सकते हो, आसानी से क्वेश्चन का जवाब दे सकते हो। समझ रहे हो? ये तरीके अपना के कोशिश करिएगा। और सबसे जरूरी चीज है इसकी प्रैक्टिस। क्या जरूरत है? इसकी प्रैक्टिस। इसकी प्रैक्टिस के लिए रोज शाम को आठ बजे Unacademy पर फ्री क्लासेस के रूप में मेरी एक स्पेशल क्लास होती है, जिसको आप फॉलो कर सकते हो। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया जाएगा, आप हमें फॉलो कर सकते हो और फॉलो करने पर आपको वहां से सारी क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे। और अगर मिल जाए तो आज शाम को ही आठ बजे की क्लास में जरूर आइएगा। चलिए मिलते हैं क्लास में। पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और अपने आप को दुनिया का सबसे होशियार स्टूडेंट बनाने के लिए हर संभव प्रयास करते रहिए। Thank you, जय हिंद।